भारत में ऐसी कई जगह हैं जो अपने रहस्यमय कारणों के चलते हमेशा चर्चा में रहती हैं। उन्हीं में से एक है राजस्थान में स्थित kuldhara gaon. कहा जाता है कि ये गांव पिछले कई सालों से शापित हो रखा है। चलिए आज हम kuldhara gaon के रहस्य को समझने की कोशिश करेंगे। kuldhara gaon के इस रहस्य के पीछे एक ऐतिहासिक घटना छिपी है और इस गांव में पिछले कई सालों से कोई बसेरा नहीं हुआ है। गांव के आसपास के लोगों का कहना है कि यहां पर अक्सर कई भूतिया घटनाएं होती हैं, इसी कारण यहां पर कोई भूल कर भी जाने की कोशिश नहीं करता। आज ये पूरी तरह बंजर और वीरान हो चुकी है। जर्जर हालातों में पड़े यहाँ के खंडहर आज भी उस घटना की गवाही देते हुए दिखते हैं जिसने इस सुंदर गांव को एक वीराने में तब्दील कर दिया। kuldhara gaon आज जिस हालात में है वैसे पहले कभी नहीं था। ये गांव पहले काफी सुंदर हुआ करता था। आज से लगभग 200 साल पहले kuldhara gaon में पालीवाल ब्राह्मण काफी संख्या में रहते थे। सन 1825 में अचानक इस गांव को सभी लोगों ने खाली कर दिया। मान्यता है कि गांव को खाली करते हुए लोगों ने ये श्राप दिया कि जो कोई भी इस गांव में बसने की कोशिश करेगा वो पूरी तरह बर्बाद हो जाएगा। उस घटना के बाद से ये गांव अभी तक वीरान पड़ा है। आखिर ऐसा क्या हुआ था जिसके चलते पालीवाल ब्राह्मण और बाकी लोगों ने गांव को छोड़ते हुए ये श्राप दिया? और इसे जानने के लिए सबसे पहले कुलधरा के इतिहास पर गौर करना होगा। इस गांव को पालीवाल ब्राह्मणों ने सन 1291 में बसाया था। पालीवाल ब्राह्मण पाली के निवासी थे। वे सभी 11वीं शताब्दी में पाली से विस्थापित होकर राजस्थान के विभिन्न स्थानों जोधपुर, जैसलमेर, साथलमेर, बीकानेर आदि में आकर रहने लगे। उसी दौरान कुलधरा काफी समृद्ध गांव हुआ करता था। ये गांव हर सुख सुविधा से संपन्न था। यहाँ पर कई बड़ी बड़ी हवेलियां हुआ करती थी। अचानक इस गांव में कुछ ऐसा हुआ जिसने सब कुछ बदल दिया। एक मान्यता के अनुसार यहाँ की रियासत के दीवान सालेम सिंह की नजर गांव के ब्राह्मण की बेटी शक्ति मैया पर थी। वो उसके साथ विवाह करना चाहता था। वहीं दूसरी तरफ गांव का ब्राह्मण अपनी बेटी का विवाह किसी दूसरी बिरादरी में नहीं करना चाहते थे। ऐसे में सालेम सिंह ने गांव वालों को धमकी दी थी कि अगर वो शक्ति मैया से उसकी शादी नहीं करवाते हैं तो वो पूरे गांव को तहस नहस कर देगा। ऐसे में गांव के सभी पालीवाल ब्राह्मणों ने पंचायत में ये निर्णय लिया कि वे इस गांव को छोड़ देंगे। उसके बाद सभी ब्राह्मण गांव को वैसा ही छोड़कर रातों रात वहां से चले गए। जाते वक्त उन्होंने ये श्राप भी दिया कि जो कोई भी इस गांव में बसने की कोशिश करेगा वो पूरी तरह बर्बाद हो जाएगा। वहीं दूसरी कहानी की माने तो गांव वालों ने सालेम सिंह द्वारा अत्यधिक मात्रा में टैक्स वसूले जाने की वजह से परेशान होकर गाँव को छोड़ा। वहीं तीसरी कहानी जो थोड़ा वैज्ञानिक भी लगती है, उसके मुताबिक पालीवाल ब्राह्मणों द्वारा इस गांव को छोड़ने की मुख्य वजह सूखा और गांव में पानी के जल स्तर का नीचे गिरना था। हालांकि आज भी कई लोगों का कहना है कि इस गांव के ऊपर श्राप है जिसके कारण यहां भूतिया घटनाएं होती हैं और यही वजह है कि ये इलाका आज बंजर और वीरान है।
दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या वजह हो सकती है? हमें कमेंट में जरूर लिखें। वीडियो अच्छा लगा तो कीजिए लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर। मिलते हैं अगले वीडियो में।